आपको बता दे कि पायल रोहदगी अपने बयानों के चलते सुर्खियों में रहती हैं ये पहली बार नहीं जब पायल रोहदगी को गिरफ्तार किया गया हो ऐसे कई विवादों से जुड़ चुका है पायल का नाम जानते हैं पूरी खबर क्या है पायल रोहदगी को एहमदाबार सैटलाइट पुलिस ने गिरफ्तार किया उन पर धमकी और खुले आम गाली देने का आरोब है पायल पर सोसाइटी के चेर्मेन के खिलाफ शोशल मीडिया पे गाली देने का आरोब है हलाकि बाद में पायल ने इस पोस्ट को डिलिट कर दिया था सिर्फ यही नहीं इसके अलावा पायल पर सोसाइटी के लोगों के साथ बार बार जबडा करना चेर्मेन को जान से मारने की धमकी देने के आरोब भी है 20 जून को सोसाइटी में जब एजियम मीटिंग हुई थी तो पायल रोहतगी उसके सदद से ना होते हुए भी मीटिंग में आई थी जब उन्हें बोलने पर सक्त मना किया गया तो वो गालियां देने लगी साथी सोसाइटी में बच्चों के खेलने को लेकर भी कई बार जगडा कर चुकी हैं पती संग्राम सिंग ने बताया कि सोसाइटी को पायल द्वरा घर के अंदर और बिल्डिंग के बाहर में किसी भी तरह के वीडियो को बनाने को लेकर आपती थी और वो ऐसा करने से बार बार उन्हें रोकते थे संग्राम के मुताबिक इसके अलावा सोसाइटी डेवलप्मेंट चार्ज के तौर पर पायल के परिवार से पांच लाक रुपे मांग रखी थी और ये भी सोसाइटी और पायल के बीच विवात का एक बड़ा मुद्दा था संग्राम ये भी बता रहे हैं कि पुलिस पायल को बिना किसी समन के आज सुबह 9 बजे पुलिस स्टेशन ले गई और पुलिस स्टेशन में उनके साथ बदतमीजी और मारपीट भी की है